दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं how to make calendar spread, कैसे आप calendar spread बना सकते हैं, कैसे दो एक्सपायरी के कॉम्बिनेशन के साथ एक better risk and reward ratio वाला ट्रेड लिया जा सकता है। अब तक आपने ना सेम एक्सपायरी के बहुत सारे ट्रेड देखे थे, भाई सेम एक्सपायरी पे हम स्ट्रेटजी बना रहे हैं, स्प्रेड बना रहे हैं, रेशो स्प्रेड बना रहे हैं, बहुत सारी चीज़ कर रहे हैं, फ्यूचर्स भी लिया है हम, है ना, न जाने हमने क्या क्या करा। लेकिन आज हम बात करने वाले हैं calendar spread की, कि किस तरीके से calendar spread काम करता है, एक better risk and reward ratio आपको दे सकता है मार्केट ट्रेडिंग में। अगर सीखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, थोड़ा सा समय आपका लूंगा, लेकिन एक फैंटेस्टिक चीज़ आपके साथ शेयर करूंगा, तो ज़्यादा समय आपका बर्बाद नहीं करेंगे, शुरू करते हैं और सीखते हैं। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का trading Chanakya के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है anmol mittal. आ, पीछे हम देखते हैं दोस्तों चार्ट, जैसे कि हम देख पा रहे हैं ये निफ्टी का चार्ट चल रहा है। अब इस पे आप कोई भी प्रिडिक्शन ले सकते हैं। प्रिडिक्शन कैसे करनी है, क्या एनालिसिस करनी है, किस तरीके से आपको जज करना है, वेरियस तरीके हैं। आप कौन सा तरीका यूज़ करते हैं you know well. मैं सिर्फ आपको सिखाने वाला हूँ कि कैसे आप calendar spread बनाएंगे। मार्केट ऊपर जाएगा, नीचे जाएगा, ये एनालिसिस आपको खुद ही करनी है। अगर आपको लगता है कि यहाँ से निफ्टी नीचे जा सकता है तो किस तरीके से आप calendar spread बनाएंगे और ये calendar spread किस तरीके से काम करता है, इसको ज़रा समझते हैं। तो इसको समझने के लिए मैं चलता हूँ sensibull पे और sensibull पे आपको समझाने की कोशिश करूंगा। तो यहाँ मैंने sensibull का प्लेटफॉर्म ओपन कर लिया है। sensibull बेसिकली क्या है कि ऑप्शन की स्ट्रेटजी डिजाइनिंग आप इस पर कर सकते हैं। यहीं पर क्लिक करेंगे, ट्रेड आपके ब्रोकर के पास चले जाएगा, अगर ये सपोर्ट करता है ब्रोकर को। बहुत सारी एनालिसिस ऑप्शंस के आप इस पर कर सकते हैं। तो ये प्लेटफॉर्म ये करते हैं आपके लिए, ठीक है। अब इस पर हम एक सिंपल सी चीज़ बनाते हैं, सिंपल सी चीज़ समझने की कोशिश करते हैं। बाजार चल रहा है इस समय 20,300 के आसपास, ठीक है, एट द मनी है 20,300 के आसपास। हालांकि क्लोजिंग थोड़ी नीचे हुई है, लेकिन हम मानते हैं 20,300, ठीक है। आप एक काम करते हैं, build a new custom strategy पे क्लिक करते हैं और एक स्ट्रेटजी डेवलप करने की कोशिश करते हैं, जिसकी मैंने बात करी calendar spread, यानी दो अलग-अलग एक्सपायरी का इस्तेमाल करके एक ट्रेडिंग डिसीजन लेना और उसको डेवलप करना। कैसे करोगे? अगर आप यहाँ देख रहे हैं निफ्टी आपको दिखाई दे रहा है, निफ्टी का लेवल क्या है। अब यहाँ पर एक एक्सपायरी है जो 7 दिसंबर को होगी, बात समझ रहे हैं, 7 दिसंबर यानी आज से 4-5 दिन बाद ये एक्सपायर्ड होगी। वीडियो कब मिलेगी पता नहीं, मैं वीडियो जब शूट कर रहा हूँ 2 दिसंबर को शूट कर रहा हूँ, 2-3 दिन में आपको ये वीडियो मिल जाएगी।
अब तीन चार दिन बाद एक एक्सपायरी होने वाली है, ठीक है, और उसके बाद भी कुछ एक्सपायरी होगी। जैसे कि यहाँ पर देखें हम, एक तो सात दिसंबर है जो पाँच दिन बाद दिखा रहा है, एक है चौदह दिसंबर की एक्सपायरी जो बारह दिन बाद दिखा रहा है, फिर आगे आगे एक्सपायरी बढ़ती जा रही, ठीक है। अब इतना दोस्तों हमें क्लियर है, ठीक है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। अब हम क्या करते हैं, हम एक काम करते हैं कि करंट वाली एक्सपायरी चूज ना करके आगे वाली एक्सपायरी एक बार चूज कर लेते हैं जो चौदह दिसंबर वाली एक्सपायरी है। और इसके अंदर हम देख रहे हैं कि बीस हजार तीन सौ की कॉल एक सौ सत्तर रुपए की चल रही है और पुट चल रहा है एक सौ साठ रुपए का। ये बात क्लियर है आपको? चलिए, अगर इतना आपको क्लियर है और आपको लगता है कि मार्केट यहाँ से नीचे जा सकता है, मार्केट यहाँ से नीचे गिर सकता है, तो हम क्या कर सकते हैं इसके अंदर? तो दोस्तों आज जो मैं यहाँ पर सिखाने वाला हूँ आपको वो सिंपली एक ऐसा तरीका है मार्केट में काम करने का जिसमें थोड़ा आपको प्रीमियम मिले, यानी थोड़ा थीटा का बेनिफिट मिले। तो इसके लिए हम बाय नहीं करेंगे, हम सेल करेंगे। हम बाय नहीं करेंगे, सेल करेंगे। तो अगर मार्केट यहाँ से नीचे जाने वाला है, आपको लगता है कि निफ्टी यहाँ से डाउन जाएगा, निफ्टी अगर यहाँ से नीचे गिर सकता है, तो क्या करोगे? अगर आपको सेलिंग करनी है तो हम कॉल को शॉर्ट करेंगे। अगर हमने कॉल को शॉर्ट कर दिया तो अगर मार्केट यहाँ से नीचे जाता है तो ये एक सौ सत्तर रुपए का जो प्रीमियम है, हमें तो ये एक सौ सत्तर रुपए का प्रीमियम कमाना है। समझ गए बात? तो यहाँ पर हमने क्या करा, ऑप्शन सेलिंग करी। ऑप्शन सेलिंग करनी, आ, करने के लिए हम सिंपली क्या करेंगे, इसको सेल पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आपका पे ऑफ ग्राफ बनकर आ गया। मैक्स प्रॉफिट होता है ऑप्शन सेलिंग में लिमिटेड साढ़े आठ हजार, मैक्स लॉस है अनलिमिटेड, यानी मार्केट जितना मर्जी नीचे चले जाए आपका मैक्स प्रॉफिट तो आ, कैप है, लेकिन मैक्स लॉस अनलिमिटेड है। जितना ज्यादा ऊपर भागेगा मार्केट उतना नुकसान हो जाएगा। लेकिन सिर्फ आपको ये एक बेनिफिट क्या देता है कि एक सौ सत्तर रुपये अगर मार्केट अपोजिट भाग गया तो नुकसान नहीं होगा। जैसे कि आप देखिए इसका ब्रेक इवन पॉइंट है वन परसेंट ऊपर, यानी बीस हजार चार सौ इकहत्तर रुपये, यानी यहां पर जाकर भी ये एक्सपायर्ड करेगा ना तो नुकसान कोई नहीं होगा। तो इसके अंदर थोड़ा सा ये एडवांटेज एक एज रहता है, राइट। चलिए अब इतना हमें समझ में आ गया कि ये हमने कर लिया। अब यहां पर टेंशन पता है क्या होती है, ओवरनाइट मार्केट तो आधा एक परसेंट डेली भाग रहा है ऊपर, दो दिन लगेंगे यहाँ तक पहुंचने में, हो सकता है एक ही दिन लगे, ठीक है। फिर तो हमारा अनलिमिटेड नुकसान, ये पता नहीं चालीस हजार नुकसान में चले जाए, पचास में चले जाए, एक लाख नुकसान में चले जाए, कैपिटल खत्म, ट्रेडिंग खत्म, करियर खत्म, आज के बाद साली शक्ल नहीं देखेंगे मार्केट की। ये थिंकिंग जाती है दिमाग में, नॉर्मल बात है। तो हम क्या करें इसके अंदर कि हम इस लॉस को कैप कर दें और हमें ये प्रीमियम भी चाहिए। तो इसी के लिए दोस्तों हमने आगे वाली एक्सपायरी चूज करी थी, हमने चूज करी है चौदह दिसंबर वाली एक्सपायरी। लेकिन जब हम करंट वाली एक्सपायरी देखें जो पांच दिन बाद होने वाली है, इसकी भी तो एक ऑप्शन चैन है, ठीक है। अब इसके अंदर हम क्या कर सकते हैं भाई, आपने देख लिया 20,300 का आपने क्या करा है, शॉर्ट करा है 14 दिसंबर वाली। इसमें नुकसान आपको एक्सपायरी पर, देखिए वैसे तो जल्दी आ जाएगा, लेकिन हम एक्सपायरी की बात करें तो ब्रेक इवन पॉइंट क्या है आपका 20,471। तो हम राउंड फिगर में काम करते हैं, 20,450 की एक कॉल करंट वाली एक्सपायरी की बाय कर लेते हैं। अब ये कितने की मिल रही है, ओनली 48 रुपीज की। अब ये 48 रुपीज की क्या करेगी, अगर मैं इसको बाय कर लूंगा, ग्राफ देखना, पे ऑफ ग्राफ देखना अब क्या हो गया। अब यहां पर देखिए मैक्स प्रॉफिट आपका साढ़े आठ की जगह अब हो गया है 6000, यानी ढाई हजार पे चले गए। ढाई हजार पे किस चीज के चले गए, इसके चले गए, जो 48 रुपीज का मैं ये खरीदना पड़ा। अब इसके अंदर एक मैक्स लॉस कैप हो गया है, 5300 कुछ हो गया है। अब यहां पर देखिए ये कुछ इस तरीके से बन गया है। अगर मार्केट नीचे गिरती है तो आपको जो नुकसान है वो होगा लिमिटेड, लेकिन अगर मार्केट ऊपर जाती है वो भी लिमिटेड है, लेकिन इसका नुकसान कम है और प्रॉफिट की प्रोबेबिलिटी ज्यादा हो गई है। अब इसका दोस्तों सिंपली बेनिफिट आपको ये मिला है, बात समझ रहे हैं आप? बस इतनी ही छोटी सी चीज है और इसको हम कहते हैं calendar spread बनाना, यानी कैलेंडर स्ट्रेटजी बनाना। ये स्प्रेड बन गया है, मार्केट यहां से ऊपर जाएगा तो आपको प्रॉफिट होगा, मार्केट यहीं के यहीं एक्सपायर्ड हो जाए तब भी पूरा प्रॉफिट होगा, लेकिन इसमें एक लूप है वो मैं आपको समझाऊंगा। अब ये स्प्रेड बन गया है, हमने क्या करा, 7 दिसंबर वाली का सस्ते वाला कॉल बाय कर लिया और 14 दिसंबर वाले का महंगे वाला शॉर्ट कर दिया। प्रीमियम मिलेगा ज्यादा और लॉस की कैपिंग के लिए सस्ते वाला बाय कर लिया। लेकिन ये जो आपको प्रोटेक्ट कर रहा है, कहां तक प्रोटेक्ट कर रहा है, सिर्फ 7 तारीख तक। बात समझ रहे हैं आप? ये आपको प्रोटेक्ट कर रहा है सिर्फ 7 तारीख तक, 8वीं तारीख से इसको कोई मतलब नहीं। फिर आपकी जो स्ट्रेटेजी है वापस अनलिमिटेड लॉस की तरफ भाग पड़ेगी, यानी अनलिमिटेड लॉस की तरफ चल पड़ेगी। बात समझ रहे हैं आप? फिर वो अनलिमिटेड लॉस की तरफ जाएगी। तो यहां पर देखिए सिंपली आपको एक बात समझनी है कि 7 दिसंबर तक तो आप प्रोटेक्टेड है, ठीक है। अगर मार्केट यहां से नीचे गिर गया, 7 दिसंबर तक मार्केट 200-300 पॉइंट भी नीचे गिर गया तो आपको इंस्टेंट ही प्रॉफिट आ जाएगा। आप चाहे तो उस प्रॉफिट को लेकर के अपनी पूरी पोजीशन को स्क्वायर ऑफ कर सकते हैं। लेकिन भगवान ना करे कि ट्रेड आपके अगेंस्ट चले जाता है। मान लेते हैं कि ट्रेड आपके अगेंस्ट चला गया, अब ये 7 दिसंबर पे ये एक्सपायर्ड कर गया, मान लो यहीं पर ही एक्सपायर्ड कर गया, 20,450 पर ही इसकी एक्सपायरी हो गई, मान लेते हैं, ठीक है, एक एजम्पशन है कि मान लेते हैं ये यहाँ पर हो गई। तो ये क्या है, आपने जो 14 तारीख वाला खरीदा था वो भी आपको लॉस में दिखा रहा है, हालांकि वो लॉस नहीं होगा एक्सपायरी पर, लेकिन 7 दिन और है, प्रोटेक्ट करना है उसको।
तो यहाँ पर क्या है कि आपको एक फोर्टी एट रुपीज का क्या हो गया, लॉस हो गया। भाई ढाई हजार रुपये तो इसी में चले गए और उसके अंदर भी कुछ खास बनने वाला नहीं, क्योंकि वो ब्रेक इवन पर आ गया। अभी देखा था हमने ब्रेक इवन कहाँ आ रहा था, साढ़े चार सौ के आसपास ही आ रहा था, तो यानी उसके अंदर भी कुछ नहीं बनने वाला। अगर और ऊपर मार्केट भाग गई, नीचे गिरेगी तो बनेगा। अब उसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि एक तो आपने फोर्टी एट रुपीज वाला ये दे दिया, ठीक है, और मान लेते हैं कि अब मार्केट यहां पर आ गई, अब आपको एट द मनी का फिर एक कॉल बाय करना पड़ेगा, एट द मनी का फिर एक कॉल बाय करना पड़ेगा। और एट द मनी का जब आप कॉल बाय करोगे तो मान लेते हैं कि वो चल रहा है हंड्रेड रुपीज का, मान लेते हैं, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं हंड्रेड रुपीज का। तो अब क्या हो गया भाई, हंड्रेड रुपीज आपने इसके लिए पे करे, हंड्रेड रुपीज ये हो गए, फोर्टी एट ये हो गए, तो लगभग आपके कितने पैसे चले गए, साढ़े सात हजार रुपये चले गए। मिलना कितना था, साढ़े आठ हजार रुपये। अभी भी अगर मार्केट वापस डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट नीचे गिर जाती है तब भी आप हजार पे लेके तो मार्केट से निकल ही जाओगे। और बाई चांस मार्केट नहीं देती प्रॉफिट, मान लेते और चली गई ऊपर की तरफ, अपोजिट डायरेक्शन में चली गई, तो मैक्स आपका लॉस क्या है, मैक्स लॉस यही तो हुआ साढ़े सात हजार, उससे ज्यादा तो होने ही नहीं वाला, इतनी कैपिंग तो हम कर ही चुके हैं, तो मैक्स आपका जाना ही इतना है साढ़े सात हजार, ये चला गया चला गया, बात खत्म करते हैं। तो इतना ही है कि जहां आपको अनलिमिटेड लॉस था उस अनलिमिटेड लॉस को हम कैप करते करते कहां तक लिया है। यहां पर जब आप इसको प्रोटेक्शन नहीं लेते, आप साढ़े आठ हजार रुपये कमाने गए, ट्रेड अगर आपके अगेंस्ट गया तब आप क्या करोगे, तो वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो वो मैंने बता दिया कि कमाने के लिए थे साढ़े आठ हजार, ट्रेड आपके अगेंस्ट चला गया, आप चाहे तो ढाई हजार वाला जो फर्स्ट एक्सपायरी पे हुआ था वहां एग्जिट कर सकते थे, अगर वहां नहीं होता तो अगले एक्सपायरी तक अगर आपको कोई चांस लगता कि शायद मार्केट यहां से नीचे गिरेगा तो वहां तक आप ट्रेल कर सकते थे, नहीं तो ढाई हजार रुपये का जो लॉस हुआ उसको लेके एग्जिट करो, बात खत्म करो, सिर्फ इतना ही कर सकते हो आप, राइट। तो इस तरीके से दोस्तों आप ये काम कर सकते हो और बहुत ही फैंटेस्टिक तरीके से कैलेंडर स्प्रेड का बहुत इजीली बहुत अच्छे से काम किया जा सकता है। अब चलिए हमने बात करी है एक छोटी सी चीज की, ठीक है, इसको थोड़ा सा और बड़ा बनाते हैं, और बड़ा कैसे डेवलप कर सकते हैं, तो यहाँ पर हम क्लियर करते हैं स्ट्रेटेजी। अब एक काम करते हैं, मंथली वाली आ, पकड़ते हैं, ठीक है। आपको लगता है कि मार्केट यहाँ से <coughs> नीचे जा सकता है, ठीक है, आपको एक थिंकिंग आ रही है कि मार्केट यहाँ से नीचे जा सकता है, तो आपने क्या करा, बीस हजार तीन सौ वाली शॉर्ट कर दी। अब यहाँ पर देखिए ज्यादा मिलेगा प्रीमियम, साढ़े तेरह हजार में प्रीमियम मिल रहा है। ब्रेक इवन भी आपका देखिए कहाँ चला गया, बीस हजार पांच सौ पचास पर चला गया, जो डेढ़ परसेंट ऊपर है। यहाँ पर प्रोबेबिलिटी आपकी थोड़ी सी और बढ़ गई, लेकिन एक महीने की एक रेंज भी बढ़ गई। अब आप क्या करोगे भाई, नियर बाई की कौन सी एक्सपायरी आ रही है, नियर बाई आ रही है एक एक्सपायरी। अब साढ़े पाँच सौ वाली देखते हैं, सिर्फ पच्चीस रुपए का मिल रहा है प्रोटेक्ट करने के लिए, तो इसको एक बार प्रोटेक्ट कर लेते हैं।
ये प्रोटेक्ट हो गया। अब यहाँ पर देखिए एक हफ्ते के लिए आपका मैक्सिमम लॉस है 8190 और मैक्सिमम प्रॉफिट है 12000। मार्केट अगर इंस्टेंट आपके फेवर में आ गया, अपना ट्रेड क्लोज करो, खत्म करो, प्रॉफिट लो। लेकिन अगेंस्ट चला गया, वहां पर टेंशन होती है, वहां क्या करना है। अगेंस्ट चला गया तो क्या करें, अगेंस्ट चला गया तो सेम चीज वही करनी है। पहले तो ये जीरो हो जाएगा, ये बारह साढ़े बारह सौ रुपये आपके लेके जाएगा। अब 7 तारीख तक आप प्रोटेक्टेड हो, फिर 14 तारीख पर आ जाओ, फिर देखो भाई 20,550 पर कितने रुपए का चल रहा है। अगर बहुत ज़्यादा महंगा चल रहा है तो अपनी पोजीशन काट दो, ख़त्म करो, जो भी लॉस आ रहा है ले करके ख़त्म कर दो। लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं जी फेवर में जा सकता है तो एक बाय कर लो, बाय करके फिर आप उसको होल्ड कर सकते हो। जहां आपको लगे जी लॉस मेरा इतना हो गया, मैं इतना ही सहन कर सकता हूं, खत्म करो ट्रेड। अगर आपको लगता है कि फेवर में जा सकता है तो होल्ड करो, और प्रॉफिट आ गया है, डिसेंट प्रॉफिट आ गया है, अपना बुक करो और एग्जिट करो। तो इस तरीके से दोस्तों कैलेंडर स्प्रेड का काम होता है। उम्मीद करता हूँ बहुत ही सिंपल भाषा में मैंने आपको इसको समझाया है। बहुत सारी चीज़ इस पर की जा सकती है, सिर्फ ये मैंने एक नमूना बताया बहुत छोटा सा, इसे पता नहीं वेरियस स्ट्रेटजी बनाई जा सकती है, बहुत सारा कुछ किया जा सकता है। अब इसके लिए क्या है, थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट जो हम करते रहते हैं आपके साथ शेयर करते रहते हैं। बाकी कैलेंडर स्प्रेड आपको कैसा लगा इसके बारे में अपनी राय दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। नॉर्मली स्प्रेड तो हमने बहुत सारे देखे हैं, लेकिन कैलेंडर स्प्रेड क्या उससे थोड़ा सा बेटर आपको लगता है? आपके बा-, आप इसके बारे में क्या सोचते हैं, क्या आपकी थिंकिंग है, इसके बारे में ज़रूर बताइएगा। बाकी मैं जल्दी मिलूंगा नई वीडियो के साथ, नई एनालिसिस के साथ, नए एक्सपेरिमेंट के साथ। तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।